क्या गाइज आप भी आर्टिकल में द के यूज को लेकर बहुत परेशान हो? आपको पता नहीं चलता कि द आएगा या नहीं आएगा। प्रैक्टिकली जब आप इंग्लिश बोलना चाहते हो या इंग्लिश में किसी से साथ बात करते हो तो आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, यहाँ पे द लगाओ या नहीं। तो गाइज वीडियो के एंड तक बने रहना। आज मैं आपको आर्टिकल की practice कराने वाला हूं और आर्टिकल के कुछ इस तरह से कुछ ऐसे प्रैक्टिकल एग्जांपल लेके आया हूं जिससे आपका ये द को लेकर सारा का सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। Right guys, so without wasting our time let's get started. So basically guys, today we are here English speaking course, it's our 55 day. Guys, आज के दिन हम बात करने वाले एक टॉपिक की, आर्टिकल। अब आज मैं आपको आर्टिकल की practice कराने वाला हूं, जो कि मैंने लास्ट लेक्चर में आर्टिकल समझाया था, ए एन और द का यूज किया है, इसको बहुत ही डीपली समझाया था, राइट। आज मैं सिर्फ और सिर्फ practice लेके आया हूं आपके लिए। क्यों? क्योंकि आर्टिकल में ए और एन तो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाता है, ऑल्दो मैंने द भी यूज किया हुआ था वहां पे, लास्ट टाइम बताया था द के यूज क्या क्या है, लेकिन आज मैं आपको सिर्फ practice कराने वाला हूं और वो भी स्पेशली द की, क्योंकि ये द है ना बहुत हैरान करता है। सो राइट गाइज, सो आइए अब हम देखते हैं, कुछ एग्जांपल लेके आया हूं मैं आपके लिए। So one by one example solve करेंगे। अब हम देखेंगे कि द को किस तरह से यूज किया जाता है और किस तरह से यूज नहीं किया जाता है। Right guys, so let's see. So basically guys, example start करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा रिमाइंड करवा दूं, आर्टिकल द का जो यूज होता था वो कब होता था, तो स्पेसिफिक बताने के लिए, when you are talking you know very specific, जब आप बहुत ही स्पेसिफिक बात करते हो तब आप क्या बोलोगे, द बोलोगे। स्पेसिफिक को मैंने वहां पे लिखवाया था पर्टिकुलर चीज, राइट। कोई when you are talking about particular you know person और थिंग, तो जब आप स्पेसिफिक होके बात करते हो तब क्या आएगा, तब द आएगा। ये छोटी सी चीज आपको दिमाग में याद रखनी है। अब हम मैंने एग्जाम्पल लिखा हुआ है, फर्स्ट एग्जाम्पल लिखा हुआ है मैंने, लाइफ इज ब्यूटीफुल और द लाइफ इज ब्यूटीफुल. अब गाइस इन दोनों में से क्या आएगा सही बताओ। मुझे पता है आपने अक्सर दोनों को सुना होगा, या फिर आपने भी जब बोलने की कोशिश की होगी तो आपको ये सही लगता होगा, ये गलत लगता होगा, हाँ या ना। या फिर मान लो आपने लाइफ इज ब्यूटीफुल बोला तो कोई तीसरा इंसान आपको आके बोलता होगा अरे लाइफ नहीं होता है, वो द लाइफ होता है। या फिर मान लो आप कहीं पे जॉब कर रहे हो या you know आप कहीं पे कुछ मतलब कुछ भी कर रहे हो, तो आपके सीनियर, कई बार होता है ना कि वो आपको सीनियर आके बताते कि ऐसा नहीं होता ऐसा होता है, तो कई बार you know आप भी मान जाते हो। मानने का कारण क्या है, पहली चीज़ तो वो कि आप अंदर से कॉन्फिडेंट नहीं हो ताकि आप अपनी बात उस इंसान को, चाहे जूनियर हो या सीनियर को समझा सको। और दूसरी चीज़, of course if someone you know is senior than us, तो of course we have to follow him और हर। सो बेसिकली गाइज, आप मैं आप, आज मैं आपको कंसेप्ट समझाने वाला हूँ जिसमें किसी का कुछ नहीं चलने वाला है, only concept will win, your knowledge will win, right. So life is beautiful and the life is beautiful. तो गाइज आप एक चीज याद रख लो कि जब भी आप किसी जनरल बात करते हो, जनरल आइडिया पे या जनरल कॉन्सेप्ट पे, तब बेसिकली द नहीं आएगा। क्या? तब गाइस क्या नहीं आने वाला है? द नहीं आने वाला है। कब? When you are talking about general ideas and general concept. जब आप जनरल किसी कंसेप्ट और आइडिया की बात करते हो तो द नहीं आएगा। तो अब मुझे ये बताओ, क्या मैं किसी स्पेसिफिक लाइफ की बात कर रहा हूं? नहीं, मैं किसकी बात कर रहा हूं? जनरल बात कर रहा हूं। तो मेरा आंसर क्या सही होने वाला है? First one, life is beautiful. The life नहीं लिख सकता, क्योंकि द लाइफ लिखूंगा तो मुझे कुछ ना कुछ ऐड करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे बोलना है the life of celebrities is quite difficult, is quite amazing, is quite you know like fabulous, is quite interesting, तो द लाइफ यानी द लाइफ ऑफ व्हाट, ऐसा क्वेश्चन आपको पूछना पड़ेगा। तो जब आप जनरल आइडिया और कंसेप्ट की बात करोगे तो द आएगा नहीं, ये ध्यान रखना है। डन गाइस। तो पहला आंसर में, फर्स्ट आंसर में क्या सही होने वाला फर्स्ट क्वेश्चन में? लाइफ इज ब्यूटीफुल। तो आप भी जब भी कहीं भी आप बताते हो चीजों को या बात करते हो, ध्यान रखना जनरल कंसेप्ट और आइडिया। जनरल कंसेप्ट की बात करो, जनरल आइडिया की बात करो, तो वहां पे आर्टिकल में द नहीं आने वाला है, सिर्फ उस नाउन का नाम आएगा, abstract noun, that's it. Okay, second example लेते हैं हम। सेकेंड एग्जांपल में मैंने लिखा है फ्रेंडशिप इज प्रीशियस और the friendship is precious. Now tell me guys, what is the difference, which one is right? Please pause the video and write your answer in the comment box and then play it and then match your answer where you were right or wrong. So guys, friendship और द फ्रेंडशिप में क्या आएगा? तो अगेन याद रखो ये चीज, general idea and general concept, right? क्योंकि अगर मुझे लगता है कि सर द फ्रेंडशिप सही होगा, तो द फ्रेंडशिप ऑफ व्हाट, किसकी फ्रेंडशिप, तो मुझे स्पेसिफिक बताना पड़ेगा। मुझे ऐसा बोलना पड़ेगा the friendship between those people और between those two children, right, is precious, is unvaluable. मतलब the friendship of someone, the friendship, the friendship of something. तो द लिखना तो मुझे स्पेसिफिक बताना पड़ेगा, लेकिन जनरल कंसेप्ट बता रहा हूं तो आंसर क्या सही होने वाला है? Friendship. Friendship is precious, that's it. Friendship is precious, this is the right answer. Guarantee देता हूं गाइस, आप अपने फ्रेंड में या फ्रेंड्स नहीं बोलते ना कि अपने ग्रुप में जाके पूछना वाला क्वेश्चन, 10 में से 8 से 9 लोग इसका आंसर गलत बताने वाले हैं। क्योंकि ये लोग क्या करते हैं पता है, ये लोग यानी हम सबकी बात कर रहा हूं मैं, आप सब गाइस जनरली क्या करते हैं, हम जब भी इंग्लिश बोलने का कोशिश करते हैं बोलने की या ट्राई करते हैं, तो हमको अगर सेट होता तो हम द बोल देते, और अगर सेट नहीं हो रहा, द बोलने में अच्छा नहीं लग रहा है, तो हम द को नहीं बोलते, राइट। आज तक हम ये करते आए हैं। तो आज के बाद हमें कंसेप्ट पे काम करना है। क्या guys? Concept. Always you know keep this thing in your brain, concept. Third sentence, happiness is important और the happiness is important. Come on guys, which one will be the right?
या I know, अब आप समझ गए ना कौन सा सही होने वाला है। Happiness is more important, right? You are becoming well matured, so happiness is important. The happiness नहीं आएगा, क्योंकि अगर द हैप्पीनेस लिखना है तो मुझे कुछ ना कुछ ऐड करना पड़ेगा। The happiness of books, the happiness of my family is very important to me, the happiness of my you know like best friend is very important to me, the happiness of exam is very important to me. मतलब द हैप्पीनेस ऑफ व्हाट? तो अगर द लिखना है तो मुझे स्पेसिफिक कुछ करना पड़ेगा, लेकिन जनरल बात कर रहा हूँ मैं, जनरल आइडिया पे या कंसेप्ट पे, तो द नहीं आएगा। अब फोर और फाइव नंबर के एग्जाम्पल में अभी और भी इंटरेस्टिंग चीजें मैं डिस्कस करने वाला हूँ, सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना गाइस, स्किप नहीं करना है। फोर्थ एग्जाम्पल में मैंने लिखा है Raghav needs to earn respect और Raghav needs to earn the respect. Guys क्या आने वाला है, कम ऑन, इसमें क्या सही है? Raghav needs to earn respect और Raghav needs to earn the respect, what will be the right answer? तो इसमें आंसर सही होने वाला है Raghav needs to earn respect, क्योंकि मैं जनरल वे में बात कर रहा हूँ, जनरल आइडिया जनरल कॉन्सेप्ट पे, कि उसे रिस्पेक्ट कमाने की जरूरत है। द रिस्पेक्ट यानी मैं किसी specific position, the specific company की बात नहीं कर रहा हूँ, या मेरे दिमाग में कोई द स्पेसिफिक डायमेंशन नहीं है, मैं जनरली बात कर रहा हूँ कि उसे रिस्पेक्ट कमाने की जरूरत है, he needs to earn the respect. तो द रिस्पेक्ट नहीं आने वाला है, क्या आएगा? He needs to earn respect, that's it. तो ये था गाइस फोर्थ क्वेश्चन का आंसर। अब हम बढ़ते हैं फिफ्थ नंबर की तरफ। फिफ्थ में क्या लिखा हुआ है, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं गाइस, मैंने ऑलरेडी आर्टिकल पे बहुत ही डिटेल्ड वीडियो बनाया हुआ है कल के दिन ही में। यहाँ पे आज हम 55 डे की बात कर रहे हैं, कल हम 54 डे के दिन, राइट। कल मैंने बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही डिमांडिंग और बहुत ही डिटेल में आर्टिकल समझाया हुआ है। ए एन और द आर्टिकल होता क्या है, तीनों प्रकार क्या है, दोनों प्रकार होते हैं या तीन होते हैं, किस तरह से उसको यूज किया था, सारा का सारा मैंने बताया हुआ है। तो प्लीज़ आप वो जाके पहले देख लेना, उसके बाद इसको अटेंड करना, क्योंकि ये practice सेशन है। ऑल्दो इससे आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर होंगे। If you are you know like giving exam in IELTS, if you are giving exam for competitive exam, if you are preparing for competitive exam like 10th and 12th, ये आपको हर जगह हेल्प करेगा। ओके, सो लास्ट एग्जाम्पल कहता है he wants to lose, he wants to lose weight और the weight, he wants to lose weight और he wants to lose the weight. इसमें से क्या सही होने वाला है? कम ऑन गाइस, अगर आपको लगता है कि नहीं सर इसमें द बोलना अच्छा लग रहा है तो कंसेप्ट की बात करो। कंसेप्ट क्या कहता है? अगर मुझे द लिखना है तो मुझे ऐसे खुद के से क्वेश्चन पूछना पड़ेगा, the the weight of what, the weight of what. तो मुझे ऐसे अगर इससे ऐसा लिखना है कि शी वांट्स टू लूज और she he wants to lose the weight which she put on during holidays, which she put on during summer vacation. तो वहाँ पे स्पेसिफिक वेट बन जाता है। तो द लगाने से क्या मुझे बताना पड़ेगा कि स्पेसिफिक है या नहीं। लेकिन मैं जनरल वे की बात कर रहा हूँ, which weight I am talking about I don't know. So generally I am talking about, it's a general concept. तो मैं लिखूंगा he wants to lose weight, he wants to lose weight, that's it, मैं इतना ही लिखूंगा, right guys. Okay so guys I hope guys आपको ये द का जो कंफ्यूजन होता है आज के बाद नहीं क्लियर हो, मतलब कंफ्यूज नहीं होने वाले हो आप। एक और एग्जांपल मुझे याद आ रहा है, वो बहुत इंटरेस्टिंग है। जैसे मुझे बोलना है कि ध्यान से सुनना, मनी वाला, फॉर एग्जांपल मुझे बोलना है कि she wants to earn और मेक डैश मनी और द मनी। तो गाइज इसमें से आंसर में क्या आने वाला है, हो सकता है आपको लास्ट वाला दिख रहा ना हो गाइज। तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, मनी या फिर द मनी, क्या आएगा, she wants to earn money और द मनी। तो यहाँ पे भी आंसर में आने वाला है मनी। क्यों? क्योंकि मैं जनरल कंसेप्ट और आइडिया की बात कर रहा हूँ, द मनी की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर मुझे द लिखना ही है तो मुझे स्पेसिफिक होना पड़ेगा, मुझे ऐसा लिखना पड़ेगा she wants to earn the money which can make her happy, which can provide her all the happiness of the world, which can help her in his, in her success. तो द लिखने से मुझे स्पेसिफिक बन जाएगा। तो यहाँ पे भी क्या आएगा, खाली मनी आएगा, द आने वाला नहीं है। तो गाइस इस तरह से जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होते हैं, ये जो नाउन होते हैं वहाँ पे जनरली द नहीं आता है अनटिल और अनलेस दे आर स्पेसिफिक। तो जब आप जनरल आइडिया और कंसेप्ट की बात करोगे कहीं पे भी किसी भी सेंटेंस में, दुनिया के कोई भी वाक्य में, तो आपको वहाँ पे द लिखने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप स्पेसिफिक बात करो तो आपको कंपलसरी द लिखना ही पड़ेगा, right guys. So I hope guys आज का लेक्चर, आज का वीडियो आपको समझ में आया होगा। तो गाइज मैंने आर्टिकल पढ़ा भी लिया कल और आज practice भी करवा ली, दो लेक्चर बना के मैंने इस आर्टिकल को पूरी तरह से खत्म कर दिया। स्टिल, स्टिल मैं बोल रहा हूँ, स्टिल अगर आपकी तरफ से कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो guys. I will definitely give you answer, I will definitely give you reply, right guys. So the thing is that please watch the video and guys one more thing, एक चीज़ मैं आपको बताना भूल रहा हूँ, वो ये है कि गाइज आप नोटबुक लेके बैठा करो। मुझे पता है आप में से लेके बैठते हैं, लेकिन कुछ लोग नहीं लेके बैठते, कुछ लोग कंसिस्टेंट नहीं है, कुछ लोग रेगुलर नहीं है। स्टार्टिंग में लेके बैठे थे, फिर बीच में लेके बैठते, फिर मूड खराब होता तो नहीं बैठते, फिर वापस बैठते। नो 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 गाइज, मैं रोज़ आ रहा हूँ ना, मैं रोज़ आ रहा हूँ ना, तो गाइज हो सकता है मुझे भी कोई ना कोई प्रॉब्लम हो, लेकिन फिर भी रोज़ मैं वीडियो बनाता हूँ, रोज़ मैं वीडियो अपलोड करता हूँ। क्यों? Because I like to be consistent. I, I, I know the value of being consistent guys, I know the value of focus, सो गाइज प्लीज़ यार, आप भी अगर इंग्लिश सीखना चाहते हो, इंग्लिश पढ़ना चाहते हो, तो रोज नोट और पेन लेके बैठो और ट्राई करो इसे समझने की। बिकॉज चार दिन किया, दो दिन नहीं किया, तीन दिन किया, दो दिन नहीं किया, इससे नहीं होने वाला है गाइस, इससे नहीं आने वाला है। क्योंकि अगर ऐसा ही ईजी होता, इतनी ही ईजी भाषा होती तो, तो भाई साहब दुनिया के, बोलते हैं ना कि इंडिया के हर इंसान को इंग्लिश आ रही होती, लेकिन नहीं आती ना, तो इसकी भी कुछ वैल्यू है इंग्लिश की। Although it's an easy language, but the thing is that it has some value. So guys, I hope you understand. So keep learning and keep sharing. Thank you.